नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सात लाख से अधिक बेटियों के चेहरे पर आई मुस्कान। सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के तहत 2022-23 में करीब सात लाख उनतीस हजार किशोरियों को योजना का लाभ मिला है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश पर आठवीं से बारहवीं कक्षा तक की छः लाख इक्यानवे हजार सात सौ सत्तर और अठारह से उन्नीस वर्ष आयु की सैंतीस हजार आठ सौ बासठ लड़कियां शामिल की गई। किशोरियों को योजना के तहत चार सौ पाँच पॉइंट सात करोड़ से अधिक की राशि का भुगतान किया गया। बता दें, वित्तीय वर्ष 2023-24 में 9 लाख बेटियों को योजना से जोड़ा जाना है। मुख्यमंत्री ने अक्टूबर 2022 में गिरिडीह में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के दौरान योजना शुरू की थी। सबसे अधिक गिरिडीह में बेटियां जुड़ी हुई हैं। बता दें, योजना से सर्वाधिक गिरिडीह की उनसठ हजार चौबीस किशोरियां जुड़ी हैं। इसके बाद Ranchi की पचास हज़ार नौ सौ चौवन और पलामू के पचास हज़ार आठ सौ चौदह, बोकारो की इकतालीस हज़ार छः सौ पचास, पूर्वी सिंहभूम की इकतालीस हज़ार चार सौ अड़सठ और हजारीबाग की चालीस हज़ार एक सौ तीस और धनबाद की छत्तीस हज़ार आठ सौ सत्तर किशोरियां योजना का लाभ लेने में आगे रही हैं। Jharkhand में गैंगस्टर की बढ़ती धमक के बीच डीजीपी ने बुलाई अहम बैठक। Jharkhand में संगठित आपराधिक गिरोह के खिलाफ कई जिलों की पुलिस फेल साबित हो रही है। संगठित आपराधिक गिरोह लगातार Jharkhand में सिर उठा रहे हैं। मामले की गंभीरता को देखते हुए राज्य के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने 19 जुलाई को Jharkhand के सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों की महत्वपूर्ण बैठक बुलाई है। पुलिस मुख्यालय में होने वाली इस बैठक में राज्य के सभी पुलिस विंग के प्रमुख, सभी एडीजी, सभी जिलों के एसपी, सभी रेंज आईजी, डीआईजी शामिल होंगे। डीजीपी पुलिस मुख्यालय में सभी के आमने सामने बैठकर बात करेंगे। बता दें, Jharkhand के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने बुधवार 19 जुलाई को सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों की महत्वपूर्ण बैठक बुलाई है। पुलिस मुख्यालय में होने वाली इस बैठक का मुख्य एजेंडा संगठित आपराधिक गिरोह है। Jharkhand के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने अपनी दो पूर्व बैठकों में सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों को स्पष्ट निर्देश दिया था कि वह हर हाल में संगठनिक आपराधिक गिरोह पर नकेल कसे। छह लाख के इनामी सब जोनल कमांडर खुद्दी मुंडा ने किया सरेंडर। भाकपा माओवादी के सब जोनल कमांडर छह लाख रुपए का इनामी खुद्दी मुंडा उर्फ बहादुर उर्फ बुढ़ा ने पुलिस के समक्ष मंगलवार को सरेंडर किया है। डीआईजी अनूप बिरथरे ने खुद्दी मुंडा को शॉल उड़ाकर और बुक्के देकर मुख्य धारा में शामिल किया। हालांकि खुद्दी मुंडा ने 12 जुलाई को ही सरेंडर कर दिया था, लेकिन पुलिस उससे एक सप्ताह तक पूछताछ करती रही। नक्सलियों के कई ठिकानों पर पुलिस ने खुदी को लेकर छापेमारी की है। साथ ही गुमला, सिमडेगा व लातेहार जिला में भाकपा माओवादी गतिविधि की जानकारी ली। इसके बाद मंगलवार को खुदी मुंडा को मीडिया के सामने प्रस्तुत किया गया। बता दें, भाकपा माओवादी के सब जोनल कमांडर छह लाख रुपए के इनामी खुदी मुंडा ने पुलिस के समक्ष सरेंडर करते हुए कहा है कि अगर सरेंडर नहीं करता तो मारा जाता, इसी डर से सरेंडर किया हूँ।
जमशेदपुर में सांप काटने के बाद इलाज के लिए महिला घंटों भटकती रही। सांप काटने के बाद इलाज के लिए घंटों भटकने के बाद इलाज किया गया। मरीज के परिजनों का आरोप है कि बाहर से दवा देने के बाद इलाज किया गया। इधर सिविल सर्जन डॉक्टर जुझार मांझी ने कहा है कि पूर्वी सिंहभूम जिले के सभी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र व सदर अस्पताल में एंटी स्नेक बाइट वेनम उपलब्ध है। इसके बाद भी मरीज को दवा क्यों नहीं दी गई, इस मामले की जांच की जाएगी, दोषियों के खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। एमजीएम अस्पताल के उपाधीक्षक डॉक्टर नकुल चौधरी ने कहा है कि एमजीएम अस्पताल में एंटी स्नेक बाइट वेनम काफ़ी मात्रा में उपलब्ध है। रीमा धीवर रविवार की रात को एमजीएम इमरजेंसी में भर्ती हुई हैं। उनकी स्थिति गंभीर है, वे खुद इसकी जांच कर रहे हैं। कोयल कारो पन बिजली परियोजना रद्द करने की मांग। कांग्रेस विधायक नमन बिक्सल कोगाड़ी की अगुवाई में Jharkhand उलगुलान संघ खूंटी और कोयल कारो जन संगठन तपकारा के प्रतिनिधि मंडल ने मंगलवार को Jharkhand सचिवालय मुख्य सचिव सुखदेव सिंह तथा गृह सचिव अविनाश कुमार से मुलाकात कर मांग कोयल कारो पन बिजली परियोजना को सरकारी गजट जारी कर हमेशा के लिए रद्द करने की घोषणा करने की मांग की। प्रतिनिधिमंडल ने राज्य विस्थापन प्रभावित नीति आयोग का गठन करने, 2 फरवरी 2001 के तपकारा गोलीकांड में मारे गए लोगों के आश्रितों और अपंग हुए ग्रामीणों को सरकारी नौकरी प्रदान करने, सीएनटी एक्ट 1908, एसपीटी एक्ट उन्नीस सौ उनचास और विल्किंसन रूल का सख्ती से अनुपालन करने, आदिवासी की सामाजिक व्यवस्था को कानूनी मान्यता देने तथा पेशा कानून उन्नीस सौ छियानवे के ठोस क्रियान्वयन के लिए यथाशीघ्र नियमावली बनाने संबंधी मांग पत्र मुख्य सचिव को सौंपा है। Jharkhand में 13.9 प्रतिशत कम हुई गरीबी। हेमंत सोरेन सरकार के चार साल में Jharkhand में बहुआयामी गरीबी में 13.9 की गिरावट दर्ज की गई है। इसमें भाजपा के रघुवर दास सरकार का एक वर्ष का कार्यकाल भी शामिल है। यह आंकड़ा राज्य सरकार का नहीं बल्कि केंद्र सरकार का है। नीति आयोग की ओर से सोमवार को जारी की गई बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 रिपोर्ट जारी की गई। रिपोर्ट में कहा गया है कि Jharkhand में वर्ष 2015-16 और 2019-21 के दौरान बहुआयामी गरीबी में 13.9 प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई। इसमें कहा गया है कि राज्य के ग्रामीण इलाकों में वर्ष 2015-16 में जहां बहुआयामी गरीबी का प्रतिशत पचास पॉइंट नौ दो था, वहीं दो हज़ार उन्नीस इक्कीस में यह आंकड़ा घटकर चौंतीस पॉइंट नौ तीन प्रतिशत पर आ गया है। फ्री बिजली योजना का लाभ लेने वालों की संख्या बढ़ी। मौसम बदलने से फ्री बिजली योजना का लाभ लेने उपभोक्ताओं की संख्या करीब आठ हजार हो गई है। Jharkhand सरकार की योजना के अनुसार 100 यूनिट तक बिजली खपत करने वालों को बिल का भुगतान नहीं करना होता है। भीषण गर्मी के दौरान करीब पंद्रह हजार उपभोक्ता ही इस योजना का लाभ ले पा रहे थे और मौसम बदलने से पिछले महीने जून में तेईस हजार उपभोक्ताओं को मुफ्त बिजली का लाभ मिला है। ऐसे लोगों को बिजली विभाग को एक रुपया भी बिल भुगतान नहीं करना पड़ा। बता दें, दो माह पूर्व मार्च अप्रैल महीने में प्रचंड गर्मी थी। गर्मी से राहत के लिए एसी, कूलर, पंखे समेत कई तरह के उपकरण का लोग उपयोग कर रहे थे।
इससे अधिकतर उपभोक्ताओं ने 100 यूनिट से अधिक बिजली की खपत की। ऐसे लोगों को बिल भुगतान करना पड़ा था। चोरी के आरोपी की पुलिस हिरासत में मौत, चार पुलिसकर्मी निलंबित। Jharkhand के हजारीबाग जिले में चोरी के आरोप में गिरफ्तार 24 वर्षीय एक व्यक्ति पुलिस थाने में मृत पाया गया। इस मामले में चार पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। पुलिस अधीक्षक मनोज रतन ने बताया है कि आरोपी की पहचान अशफाक खान के रूप में हुई है, जिसने कथित तौर पर बरही पुलिस स्टेशन के शौचालय में अपनी पैंट से फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। उन्होंने बताया है कि ग्रामीण ने खान को एक घर में चोरी करते सोमवार की रात को पकड़ा था और बरही पुलिस थाने के कर्मियों के हवाले कर दिया था। मनोज रतन ने कहा, आज जब उसे अदालत में पेशी के लिए ले जाया जा रहा था तो उसने हवालात के अंदर बने शौचालय में जाने की इच्छा जताई। जब वह कुछ मिनटों के बाद भी शौचालय से बाहर नहीं निकला तो पुलिस अंदर गई और पाया कि खान ने आत्महत्या कर ली है। बाबा फौजदारी नाथ में स्पर्श पूजा शुरू। राजकीय श्रावणी मेला महोत्सव के पंद्रहवें दिन मंगलवार 18 जुलाई 2023 को बाबा फौजदारी नाथ के दरबार में श्रद्धालुओं की जबरदस्त भीड़ लगी रही। सुबह तीन बजे से मंदिर प्रांगण, शिवगंगा घाट व मेला परिसर कांवरियों से पटा रहा। उधर मंदिर प्रबंधन के अनुसार पैंतालीस हजार कांवरियों ने अर्घा में जल डालकर बाबा फौजदारी नाथ से सुख समृद्धि की कामना की। हालांकि दोपहर के बाद अर्घा हटा लिया गया। गर्भगृह में स्पर्श पूजा शुरू हो गई। राष्ट्रपति के हाथों Jharkhand के नौ जिलों को मिला भूमि सम्मान। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Jharkhand के नौ जिलों के उपायुक्तों को भूमि सम्मान से सम्मानित किया है। इसके तहत भूमि संबंधी दस्तावेजों को राइट ऑफ रिकॉर्ड का बेहतर ढंग से डिजिटलाइजेशन करने पर सम्मान मिला है। इन सम्मान के लिए देश भर से कुल पचहत्तर जिलों का चयन हुआ था, जिसमें Jharkhand के नौ जिले गुमला समेत dumka, गिरिडीह, चतरा, खूंटी, लोहरदगा, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा जिले को सम्मान मिला है। Jharkhand एटीएस की गिरफ्त में आए कुख्यात अमन साव के गुर्गे चंदर सहित तीन आरोपी। Jharkhand पुलिस की आतंकवाद निरोधक दस्ता ने कुख्यात अपराधी अमन साव के गुर्गे चंदन साव सहित तीन अपराधियों को मंगलवार को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार अपराधियों में चंदन साव के अलावा रामगढ़ के पतरातू थाना क्षेत्र के सांकुल गांव का रहने वाला वारिस अंसारी व रामगढ़ के मांडू थाना क्षेत्र के कुज्जू ट्रांसपोर्ट नगर निवासी सोनू कुमार शामिल है। गिरफ्तार चंदन साव एक दिन पहले एटीएस के साथ मुठभेड़ में भाग गया था। इस मुठभेड़ में एटीएस के डीएसपी नीरज कुमार व उनकी टीम के एक दरोगा सोनू साव जख्मी हो गए थे। इस मामले में एटीएस ने अपने एटीएस थाने में 17 जुलाई को कांड संख्या जीरो छः दो हज़ार तेईस दर्ज किया है।
एसीबी से चोरी हुई सीबीआई के अहम दस्तावेज। Jharkhand पुलिस के भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी कार्यालय से सीबीआई के भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो को एक महत्वपूर्ण दस्तावेज चोरी हो गई है। यह दस्तावेज सीसीएल Jharkhand के तेईस सेवानिवृत्त कर्मियों की पीएफ खाते से फर्जी तरीके से रुपए की निकासी से संबंधित जांच रिपोर्ट है, जिसकी सीबीआई Ranchi ने सीबीआई लखनऊ से जांच कराई थी। जांच रिपोर्ट Ranchi नहीं पहुंची तो सीबीआई की Ranchi स्थित भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने डाक विभाग से उक्त डाक की जानकारी ली है। इसके बाद पता चला है कि वह डाक सीबीआई की एसीबी को नहीं जाकर Jharkhand पुलिस की एसीबी को पहुंच गई है। सीबीआई की एसीबी ने Jharkhand की एसीबी से इस संबंध में पत्राचार किया है। उक्त डाक की Jharkhand की एसीबी में खोज हुई तो वह गायब मिली है। Jharkhand में फिर बढ़ने लगा अपराध। राजधानी Ranchi में एक तरफ जहां कुछ संगठित आपराधिक गिरोह अपनी जोरदार धमक दिखाने में लगे हैं, वहीं दूसरी तरफ ग्रामीण इलाकों में कुछ उग्रवादी संगठन भी सिर उठाने लगे हैं। पिछले एक महीने से इस दोहरी चुनौती से Ranchi पुलिस जूझ रही है। पुलिस इस पर लगाम लगाने की भरपूर कोशिश भी कर रही है, लेकिन फिलहाल नतीजा शून्य ही निकल रहा है। बता दें, Ranchi के ग्रामीण इलाकों की बात करें तो यहाँ उग्रवादी संगठन टीपीसी एक बार फिर से जोरदार तरीके से एक्टिव हो चुका है। Ranchi के रातू, बुडमू, खलारी, पिठौरिया, कांके, ठाकुरगांव और मांझी, चान्हो, मैक्लुस्कीगंज, नगड़ी और मांडर जैसे ग्रामीण क्षेत्रों में टीपीसी संगठन थोड़ा ज़्यादा ही एक्टिव हुआ है। यूसीसी पर राज्यपाल ने की आदिवासी समाज की तरफदारी। यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर आदिवासी संगठन और आदिवासी समाज इसे अपने हितों की अनदेखी मान रहे हैं। आदिवासी संगठन मानते हैं कि यूसीसी से आदिवासी समाज की परंपरा, संस्कृति, मान्यता और आरक्षण पर असर पड़ेगा। साथ ही सीएनटी एसपीटी पेशा समेत तमाम सामाजिक ताना बाना भी बिगड़ जाएगा। बता दें, इन दिनों समान नागरिक संहिता यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर राष्ट्रव्यापी बहस छिड़ी हुई है। वैसे तो मुस्लिम समाज के संदर्भ में इसकी ज़रूरत पर ज़्यादा चर्चा हो रही है, लेकिन आदिवासी समाज भी इसको आशंकाओं के नज़र से देख रहा है। पिछले कुछ दिनों में कई आदिवासी संगठनों ने बैठक कर यूसीसी के खिलाफ अपनी मंशा जाहिर की है। Ranchi रेलवे स्टेशन पर ठग गिरोह सक्रिय, पलक झपकते मोबाइल गायब। राजधानी Ranchi रेलवे स्टेशन पर मंगलवार को एक युवक ने टिकट कटवाने के नाम पर यात्री से हजारों रुपए की ठगी कर ली। वहीं कुछ लोगों ने मोबाइल चोरी होने की भी शिकायत की है, जिसके बाद रेलवे पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी। इस मामले में दो लोगों को रेल पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया है। बता दें, Ranchi रेलवे स्टेशन पर ठगों का गिरोह सक्रिय है। मंगलवार को एक व्यक्ति ने यात्री से एक टिकट कटाने के नाम पर पैंतालीस सौ रुपये लिए और फरार हो गए। घंटों तक इंतजार करने के बाद जब वह व्यक्ति यात्री के पास नहीं लौटा तो उसने जीआरपी थाने में एफआईआर दर्ज कराई। एफआईआर दर्ज कराने के बाद जांच के दौरान पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज खंगाला, जिसमें दो युवक को यात्रियों के मोबाइल चोरी करते हुए देखा है।
यूट्यूब वीडियो देख दांत का इलाज कर रहे युवक की हुई मौत। इंटरनेट मीडिया के विभिन्न साइट पर दिखाई जाने वाली कुछ आधी अधूरी और बिना सिर पैर की जानकारी कभी कभी कितनी घातक सिद्ध हो जाती है, इसकी बानगी पिछले दिनों बोकारो जिले के नावाडीह में देखने को मिली। बता दें, हजारीबाग में रहकर प्रशासनिक सेवाओं के लिए प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी कर रहे छब्बीस वर्षीय छात्र अजय महतो पिछले कुछ दिनों से दांत दर्द से पीड़ित थे। चिकित्सक से इलाज भी करवा रहे थे। इसी बीच 14 जुलाई को अपने घर नावाडीह बोकारो में यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो देखने के बाद छात्र ने दांत दर्द में कनेर बीज का सेवन कर लिया। इसके बाद ही उसकी तबीयत बिगड़ती चली गई और वह बेहोश हो गया। छात्र के पिता तत्काल ही उसे विष्णुगढ़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले गए, जहां चिकित्सक ने उसे मृत घोषित कर दिया। जमशेदपुर जवाहर नवोदय विद्यालय में एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू। जवाहर नवोदय विद्यालय में शैक्षणिक वर्ष 2024-25 के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। रजिस्ट्रेशन निःशुल्क हो रहा है। इसकी अंतिम तिथि 10 अगस्त तय की गई। जवाहर नवोदय विद्यालय में छठी क्लास में एडमिशन के लिए प्रवेश परीक्षा 4 नवंबर 2023 व 20 जनवरी 2024 को होगी। बता दें, जिले के छात्र छात्राएं Navodaya dot G O V dot in पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद प्रवेश परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। चयनित होने के बाद छात्र व छात्राओं को अलग अलग आवासीय सुविधा के साथ निःशुल्क पढ़ाई जाएगी, जिसमें आवेदन के लिए शर्त है कि उम्मीदवार जिस जिले के नवोदय विद्यालय में एडमिशन लेना चाहते हैं, उन्हें उसी जिले के किसी मान्यता प्राप्त सरकारी स्कूल या सरकार से मान्यता प्राप्त स्कूल में पाँचवीं क्लास में अध्ययनरत होना चाहिए। सहारा इंडिया में फंसे 10 करोड़ लोगों को वापस मिलेगा पैसा। सहारा इंडिया में निवेश करके फंसे लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है। निवेशकों के पैसे लौटाने के लिए केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह के द्वारा सहारा रिफंड पोर्टल लॉन्च किया गया है। इस पोर्टल के जरिए सहारा के निवेशक अपना पैसा क्लेम कर सकते हैं। पैसा रिफंड पाने के लिए सहारा की चार कोऑपरेटिव सोसाइटी के निवेशक आवेदन कर सकते हैं। बताया जा रहा है कि इन सोसाइटी में करीब 10 करोड़ निवेशकों के पैसे फंसे हुए हैं। इसमें सबसे ज़्यादा निवेशक बिहार, Jharkhand, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश जैसे राज्यों के हैं। बता दें, लंबे समय तक पैसा वापस नहीं मिलने पर निवेशकों के द्वारा केंद्र सरकार से हस्तक्षेप करने की अपील की गई थी। केंद्र सरकार के इस फैसले से करोड़ों निवेशकों को बड़ा फायदा होने वाला है। पंचायत सचिव अभ्यर्थियों को मिलेंगे दो और अवसर। Jharkhand में पंचायत सचिव पद पर अनुशंसित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र जांच में छूटे हुए अभ्यर्थियों को दो और अवसर मिलेंगे। अभ्यर्थी द्वारा दिए गए पता पर प्रमाण पत्र जांच की तिथि से एक महीने पूर्व डाक से सूचना भेजी जाएगी। वहीं इसमें भी नहीं आते हैं तो समाचार पत्र में विज्ञापन के माध्यम से प्रमाण पत्र जांच में आने की सूची दी जाएगी। इसके बाद भी वे नहीं आते हैं तो अभ्यर्थियों की उम्मीदवारी समाप्त करने के लिए विभाग को अनुशंसा की जाएगी। इसके निर्देश पंचायती राज निदेशक निशा उरांव ने सभी उपायुक्तों को दिया है। जिलों से मांगे गए मार्गदर्शन में पंचायती राज विभाग ने मार्गदर्शिका जारी की है।
टेट पास करने वालों को सीधी नियुक्ति। Jharkhand हाई कोर्ट ने वर्ष 2016 में शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की नियुक्ति पर राज्य सरकार को निर्णय लेने को कहा है। अदालत ने इसे लेकर सरकार को छह सप्ताह का समय दिया है। Justice doctor S N Pathak की अदालत ने सोमवार को सुनवाई के बाद यह आदेश दिया। बता दें, Jharkhand अधिविद्य परिषद द्वारा वर्ष 2016 में आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की नियुक्ति को लेकर परिमल कुमार सहित अन्य की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी, जिसकी सुनवाई के क्रम में कोर्ट ने उक्त आदेश राज्य सरकार को दिया है। धन्यवाद।